हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। चलिए आज जो है, आज से हम एक नई चीज की शुरुआत कर रहे हैं। मैं आपको डेली कोई ना कोई कॉन्सेप्ट बताऊंगा विद प्रूफ। मतलब जितने भी कॉन्सेप्ट है फिजिक्स और मैथमेटिक्स में, वो डेली एक दिन ऑल्टरनेट करके, जैसे आज मैंने मैथमेटिक्स का कॉन्सेप्ट बता दिया कोई एक, तो अगले दिन हो सकता है फिजिक्स का आ जाए, फिर अगले दिन, मतलब कोई ये, मतलब ये नहीं कह रहा हूं कि कंपलसरी है कि अगले दिन फिजिक्स का ही आएगा, अगले दिन मैथ्स का ही आएगा, लेकिन डेली आपको कोई ना कोई कॉन्सेप्ट मैं ऐसा जरूर बताऊंगा जो बार-बार यूज होता है विद प्रूफ, ताकि किसी बच्चे को अगर प्रॉब्लम है पार्टिकुलर टॉपिक में, जैसे मान लीजिए किसी को प्रॉब्लम है सेक्शन फार्मूला में, तो बच्चा पूरा वीडियो क्यों देखेगा। जैसे मान लो कि किसी बच्चे को प्रॉब्लम है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, तो बच्चा पूरा टॉपिक जो है क्यों सर्च करेगा, उसे जो है पार्टिकुलर वो टॉपिक मिल जाना चाहिए कि भाई ये टॉपिक जो है इसका प्रूफ और ये टॉपिक कहना क्या चाह रहा है वो। तो कोई भी, जैसे मान लो कि फिजिक्स में रॉड के कारण मुझे, जिस रॉड की लेंथ एल है उसके कारण मुझे पोटेंशियल चाहिए, तो बच्चा पूरा खंगालेगा क्यों, उसे सीधा मिल जाना चाहिए जो चीजें वो खोज रहा है। तो मैं डेली जो टॉपिक जो शुरू कर रहा हूं उसका नाम है कॉन्सेप्ट ऑफ the day. क्या नाम है, मैं लिख देता हूं, concept of the day, concept of the day. जो आज जो भी डे है उसका concept of the day part one, concept of the day one, मतलब day one, day two, day three, ऐसे ऐसे करके सीरीज चलता जाएगा जब तक समाप्त ना हो जाए, ठीक है ना। तो कॉन्सेप्ट ऑफ the day में, concept of the day, day one में आज जो हम करने वाले हैं वो हम पढ़ने वाले हैं DISTANCE FORMULA के बारे में, कि अगर दो पॉइंट दिया गया है तो हम उसके बीच में डिस्टेंस कैसे निकाल सकते हैं। तो समझिएगा ध्यान से। तो to find the, to find the distance between, तो सबसे पहले तो मैं लिख देता हूं कि करने क्या जा रहे हैं। तो टॉपिक का नाम है DISTANCE FORMULA। क्या है? DISTANCE FORMULA, DISTANCE FORMULA, DISTANCE FORMULA। तो DISTANCE FORMULA में हम करने क्या जा रहे हैं, समझिएगा ध्यान से। To find the distance between, to find the distance between, to find the distance between two given points, Two given points, two given points, two given points A x one comma y one and B x two comma y two and B x two comma y two. ठीक है, तो अब समझिएगा ध्यान से, हमें दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालना है जिसका कोऑर्डिनेट दे रखा है A x one comma y one and B x two comma y two. तो समझिएगा ध्यान से, सबसे पहले मैं क्या करता हूं, एक कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाया मैंने, एक कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाया मैंने, ये x, ये x डैश, ये y और ये y डैश हो गया अपना। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब समझिएगा ध्यान से, अपने पास एक पॉइंट जो है यहां दे रखा है A x one comma y one और दूसरा पॉइंट यहां दे रखा है B x two comma y two, दूसरा पॉइंट दे रखा है B x two comma y two. अब सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से, ये दूसरा पॉइंट दे रखा है अपना बी, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, और मुझे इस दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, इस पॉइंट ए से मैंने क्या किया, परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, और इस पॉइंट बी से मैंने क्या किया, परपेंडिकुलर ड्रॉप किया। तो यहां से जब मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो इसका नाम मैंने दे दिया एम और इसका नाम मैंने दे दिया एन, इसका नाम मैंने दे दिया एम और इसका नाम मैंने दे दिया एन। अब समझिएगा ध्यान से, एक परपेंडिकुलर मैं यहां से भी ड्रॉप कर दिया और इसका नाम दे दिया मैंने पी, इसका नाम मैंने दे दिया पी। अब सुनिएगा ध्यान से, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं समझाने की कोशिश ये कर रहा हूं, मैं समझाने की कोशिश ये कर रहा हूं कि जब आप इस पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया आपने, तो समझिएगा ध्यान से, ये वाला डिस्टेंस जो है, ये वाला डिस्टेंस जो है आपका, ये वाला डिस्टेंस आपका हो गया x1, और ये टोटल डिस्टेंस जो है, अगर इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट x2 है तो ये ओरिजिन है, तो ON जो हो गया आपका, ये हो गया आपका x2। ON जो हो गया क्या हो गया x2। तो मैं यहां पे लिख देता हूं OM की वैल्यू जो हो गई आपकी वो किसके इक्वल हो गई, x1 के, और जो ON की वैल्यू हो गई, जो ON की वैल्यू हो गई वो किसके इक्वल हो गई, x2 के। तो अब मुझे, अगर मुझे ये डिस्टेंस x2 पता है, ये डिस्टेंस x1 पता है, कोई मुझसे mn पूछ लेगा, तो अगर टोटल डिस्टेंस में से अगर मैं इस डिस्टेंस को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या मुझे mn नहीं मिल जाएगा?
अगर मैं ओ एन में से ओ एम को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या मुझे एम एन नहीं मिल जाएगा? इस टोटल डिस्टेंस में से अगर इस डिस्टेंस को मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या मुझे ये डिस्टेंस नहीं मिल जाएगा? तो समझिएगा ध्यान से, तो एम एन की जो वैल्यू हो जाएगी अपनी, जो एम एन की वैल्यू हो जाएगी वो अगर मैं ओ एन में से, अगर मैं ओ एन में से ओ एम को सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो यहां से ओ एन की वैल्यू कितनी, एक्स टू, और ओ एम की वैल्यू कितनी, एक्स वन। तो अपना एम एन की जो वैल्यू आ गई, जो अपनी एम एन की वैल्यू आ गई, ये वैल्यू आ गई X two minus X one. और क्योंकि ये, क्योंकि ये रेक्टेंगल है, क्योंकि ये रेक्टेंगल है, ए पी एन एम जो है क्या है, रेक्टेंगल है, और रेक्टेंगल का अपोजिट साइड क्या होता है, इक्वल होता है। तो अगर रेक्टेंगल का अपोजिट साइड इक्वल होता है तो ये x two minus x one, तो भैया ये भी x two minus x one नहीं हो जाएगा, बिल्कुल होगा। तो ये भी क्या हो गया, x two minus x one हो गया। अब समझिएगा ध्यान से, अगर इस पॉइंट का coordinate x one comma y one है तो इसका मतलब एक्स में चला मैंने एक्स वन और वाई में कितना चला वाई वन, मतलब ये वाला डिस्टेंस जो है आपका, ये वाला डिस्टेंस कितना है, वाई वन है। अगर इस पॉइंट का coordinate x two comma y two है तो एक्स में मैंने चला एक्स टू और वाई में कितना चला वाई टू, मतलब ये वाला डिस्टेंस जो है अपना, ये वाला डिस्टेंस कितना है, वाई टू है, ये वाला डिस्टेंस कितना है अपना, वाई टू है। अब एक बात बताइए आप मुझे, क्योंकि ये ए पी एन एम जो है रेक्टेंगल है और रेक्टेंगल का अपोजिट साइड इक्वल होता है, तो ये डिस्टेंस वाई वन है तो ये डिस्टेंस भी तो वाई वन होगा, ये डिस्टेंस भी तो वाई वन होगा। अब सुनिएगा ध्यान से, मेरी बातों को समझिएगा ध्यान से, ये टोटल डिस्टेंस जो है वाई टू है, समझिएगा ध्यान से, मैं यहां पे लिख रहा हूं क्या क्या, समझिएगा ध्यान से। जो ए एम है वो पी एन के इक्वल है, A M is equal to P N, क्योंकि रेक्टेंगल का अपोजिट साइड इक्वल होता है, तो A M is equal to P N, तो ए एम की वैल्यू वाई वन है तो पी एन की भी वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, वाई वन के इक्वल हो जाएगी। अब सुनिएगा ध्यान से, बी एन की वैल्यू कितनी है, कोई बोलेगा आपसे कि बी एन की वैल्यू कितनी है, तो बी एन की वैल्यू कितनी हो गई, वाई टू हो गई। बी एन की वैल्यू कितनी हो गई, वाई टू हो गई। अब समझिएगा ध्यान से, अगर मुझसे कोई पूछ दे कि बीपी की वैल्यू बताओ, अगर कोई मुझसे पूछ दे कि बीपी की वैल्यू बताओ कितनी होगी, तो बीपी की वैल्यू, बीपी की वैल्यू, बीपी की वैल्यू अगर मैं बीएन में से पीएन को सब्ट्रैक्ट कर दूं, अगर इस टोटल डिस्टेंस में से अगर मैं इस डिस्टेंस को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या मुझे बीपी नहीं मिल जाएगा? अगर इस टोटल डिस्टेंस में से अगर मैं इस डिस्टेंस को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या मुझे ये डिस्टेंस नहीं मिल जाएगा? बिल्कुल मिल जाएगा। तो बीपी की जो वैल्यू आएगी आपकी वो आएगी B N, B N minus P N, B N minus P N. अब सुनिएगा मेरी बातों को ध्यान से, बी एन की वैल्यू क्या है, वाई टू माइनस अब पी एन, पी एन की वैल्यू कितनी है, ए एम और पी एन इक्वल है, तो पी एन की जगह मैं क्या लिख सकता हूं, वाई वन। तो ये वाला डिस्टेंस आपका आ गया, ये वाला डिस्टेंस आपका आ गया Y two minus Y one, ये वाला डिस्टेंस आपका क्या आ गया, Y two minus Y one. अब तो कुछ बचा ही नहीं, अब तो कुछ बचा ही नहीं। अब देखिएगा ध्यान से, आपको ये ट्रायंगल ए पी बी जो है राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा, आपको ये ट्रायंगल ए पी बी जो है राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा, और हमें राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम पता होता है कि जो हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है वो बाकी दो साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। जो हाइपोटेनस का राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम कहता है कि जो हाइपोटेनस का स्क्वायर है वो बाकी दो साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। तो देखिएगा ध्यान से, देखिएगा ध्यान से, अब मुझे इस चीजों की कोई जरूरत है नहीं, तो मैं इन चीजों को अब रब कर देता हूं। तो समझिएगा ध्यान से, मुझे जो भी चीज निकालना था मैंने निकाल लिया है फिगर में। तो in right angle triangle, in right angle triangle, in right angle triangle, in right angle triangle कौन सा है, A P B, A P B, in right angle triangle A P B जो हाइपोटेनस का स्क्वायर है, A B square is equal to A P square plus P B square, A P square plus P B square. तो देखिएगा ध्यान से, ए बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई। अभी आपने ए पी की वैल्यू निकाली थी x two minus x one, तो यहां पे आ जाएगा x two minus x one का whole square plus P B की वैल्यू आपने निकाली, पी बी बोल लो या बी पी बोल लो, सेम चीजें हैं, तो y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो देखिएगा ध्यान से, यहां पे ए बी की वैल्यू आ गई, जब स्क्वायर हटाएंगे तो रूट आएगा, तो x two minus x one का whole square plus y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो ये आपका क्या प्रूफ हो गया, this is known as distance formula. अच्छा, जब स्क्वायर हटाते हैं तो प्लस माइनस का साइन आता है, जब स्क्वायर हटाते हैं तो प्लस माइनस का साइन आता है। मैंने निगेटिव क्यों नहीं लिया? मैंने निगेटिव इसलिए नहीं लिया क्योंकि डिस्टेंस कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता, डिस्टेंस कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता। तो ए बी की वैल्यू आ गई under root of x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square, and this is known as distance formula. This is known as, known as distance formula. अच्छा, अब इसमें काम की बातें क्या है ये समझिएगा। मैंने आपको concept of the day one में क्या पढ़ाया, DISTANCE FORMULA, कैसे प्रूफ हुआ एक एक चीज बता दिया। अब इसमें काम की बातें क्या है वो भी सुन लीजिए। काम की बातें ये हैं कि समझिएगा ध्यान से, जो आपने DISTANCE FORMULA पढ़ा, जो आपने DISTANCE FORMULA पढ़ा, DISTANCE FORMULA पढ़ा, वो क्या पढ़ा आपने DISTANCE FORMULA? A B is equal to, A B is equal to under root of x two minus x one का whole square, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। कई बार बच्चे गलती क्या कर बैठते हैं, कई बार बच्चे गलती क्या कर बैठते हैं, अगर मान लीजिए कि अगर ए बी को मैं ऐसे लिख दूं तो क्या गलत हो जाएगा क्या? अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं कि x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, तो क्या ये चीजें गलत हो जाएंगी? नहीं, ये सेम चीजें हैं, ये सेम चीजें हैं। कैसे सुनिएगा ध्यान से, यहां पे मैं क्या कर रहा हूं समझिएगा ध्यान से। इस फॉर्मूले में, इस फॉर्मूले आप समझिएगा, यहां पे होल स्क्वायर लिखा हुआ है, क्या है समझिएगा ध्यान से, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। बड़ा महीन बातें बता रहा हूं, तो महीन बातें बड़ा ध्यान से सुनना, नहीं तो उड़ जाएगा। तो समझना ध्यान से, is equal to under root of, मैं क्या कर रहा हूं समझना ध्यान से, मैं क्या कर रहा हूं समझना ध्यान से। यहां से मैंने क्या किया, यहां से मैंने क्या किया, माइनस कॉमन ले लिया। तो अगर यहां से मैंने माइनस कॉमन ले लिया तो एक प्लस जो होता है कितने माइनस से मिलकर बना होता है, दो। कहीं अगर प्लस लिखा हुआ है तो क्या लिखा है, माइनस इंटू माइनस लिखा हुआ है। तो x2 के पहले प्लस का साइन है तो वहां पर कितना माइनस है, दो माइनस है। तो मैंने यहां से एक माइनस कॉमन निकाल लिया, तो यहां पे क्या बचा, x1 minus x2 का whole square plus y2 के पहले साइन किसका है, पॉजिटिव का है। तो अगर y2 के पहले साइन पॉजिटिव का है, अगर y2 के पहले साइन पॉजिटिव का है तो यहां से मैंने, यहां पे दो माइनस है तो एक माइनस मैंने कॉमन ले लिया, तो यहां से y1 minus y2 का होल स्क्वायर। और आपको ये बात पता है, आपको ये बात पता है कि निगेटिव का स्क्वायर क्या होता है, पॉजिटिव। अगर निगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव होता है तो x1 minus x2 का होल स्क्वायर, क्योंकि निगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव हो गया, प्लस फिर निगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव, तो y1 minus y2 का होल स्क्वायर। तो ये दोनों फार्मूला हम क्या कर सकते हैं, देखिए सेम चीजें आ गया। तो आप x2 minus x1 का होल स्क्वायर निकालिए plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर निकालिए, या आप under root of x1 minus x2 का होल स्क्वायर निकालिए plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर निकालिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल देखेंगे और concept of the day one क्या हो जाएगा अपना, कंप्लीट हो जाएगा। तो इस पर एक छोटा सा क्वेश्चन देख लेते हैं, छोटा सा question, find the distance between, find the distance between, find the distance between two points, Two points A minus one comma two and B minus three comma minus five. हमें दो पॉइंट दिया हुआ है, हमें दो पॉइंट दिया हुआ है और दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो मैं दोनों फार्मूला से करके दिखाता हूं। जैसे मान लीजिए ए बी निकालना है तो under root of x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। आप ऐसे निकालिए या ए बी की वैल्यू मैं निकालने की कोशिश करता हूं, x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। ये वाला सॉल्व कर रहे हैं आप लोग, आप लोग, और ये सॉल्व कर रहा है अभय, ये अभय सॉल्व कर रहा है, ये आप लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो समझिएगा ध्यान से, under root of x two minus x one, इसको मैंने वन नाम दे दिया, मतलब ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है। तो अब x two minus x one, तो माइनस थ्री माइनस वन, मतलब minus three minus of minus one, ये एक्स टू है, ये एक्स वन है, तो x two minus x one, तो minus three minus into minus plus का वन, तो यहां कितना आ गया माइनस टू। तो x two minus x one की वैल्यू मैंने निकाला, तो एक्स टू की वैल्यू माइनस थ्री, फार्मूला का माइनस तो फार्मूला का माइनस, फिर एक्स वन की value minus one, minus into minus plus, minus three plus one minus का टू, तो यहां पे माइनस का टू का क्या आ गया स्क्वायर प्लस। अब y two minus y one निकालें, वाई टू की value minus five minus y one की वैल्यू टू, तो माइनस फाइव माइनस टू कितना हो गया माइनस सेवन, तो y two minus y one की वैल्यू माइनस सेवन का होल स्क्वायर, तो under root of minus two का स्क्वायर प्लस का फोर प्लस माइनस सेवन का स्क्वायर प्लस का फोर्टी नाइन, तो forty nine plus four under root fifty three, यही क्या हो गया इसका आंसर हो गया। तो दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस आपने निकाला क्या अंडर रूट फिफ्टी थ्री। अब मैं क्या करता हूं, अब मैं x one minus x two करता हूं, तो चलिए देखते हैं क्या आंसर सेम आता है क्या, तो चलिए देखते हैं। अब मैं निकाल रहा हूं, समझिएगा ध्यान से, x one minus x two, तो एक्स वन की value minus one minus x two की वैल्यू कितनी है माइनस का थ्री, तो यहां से कितना आ गया minus one minus into minus plus का three, minus one plus three plus का टू, तो x one minus x two आ गया टू का होल स्क्वायर प्लस। अब हम निकाल लेते हैं y one minus y two, तो वाई वन की वैल्यू कितनी है टू माइनस वाई टू की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, तो कितना आ गया टू, इस ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई होता है, तो minus into minus plus two plus three कितना हो गया, टू प्लस थ्री कितना हो गया, सॉरी फाइव है ना, वाई टू की वैल्यू क्या है फाइव है, वाई टू की वैल्यू क्या है फाइव है, तो देखिएगा ध्यान से y one minus y two कितना हो जाएगा, वाई वन की वैल्यू कितनी है टू माइनस वाई टू की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव, तो टू माइनस माइनस फाइव कितना हो गया, टू प्लस फाइव कितना हो गया, सेवन। तो यहाँ पे आ गया सेवन का स्क्वायर, तो under root of four plus forty nine under root fifty three. बच्चे सोच रहे थे कि आपका गलत हो गया, मेरा सही हो गया, लेकिन नहीं, मेरा भी सही हो गया, मैं जानबूझ के कर रहा था, ठीक है ना। तो किसी भी फार्मूला का यूज करके आप कीजिएगा, आंसर सेम आएगा, ठीक है ना। तो दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालना था तो आप इस फार्मूले से कर लीजिए, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, या x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। आपका आंसर क्या आएगा, सेम आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये था concept of the day one, ठीक है, बंद कर दीजिएगा।